साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। साथियों आज की video REET level second English के कैंडिडेट के लिए रहने वाली है। साथियों आज की वीडियो में अपन विस्तृत रूप से चर्चा करने वाले हैं कि रीट लेवल सेकंड इंग्लिश की क्या संभावित कट ऑफ रह सकती है, कौन-कौन से आपत्ति वाले पर्सन हैं। और ये स्टूडेंट्स मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो वीडियो है ये एक विश्वसनीय आंकड़ों पर आधारित वीडियो है। इनमें मैंने 6070 जो रीट इंग्लिश के जो कैंडिडेट्स हैं उनके आंकड़ों के आधार पर मैंने ये निष्कर्ष निकाला है कि रीट की कितनी कट ऑफ रह सकती है, कौन-कौन से पर्सन यानी कि डिलीट बोनस या डबल ऑप्शन वाले हो सकते हैं, ये भी अपन इसके अंदर चर्चा करेंगे। तो साथियों मैं आपको बता दूं, 90 ऐसे यानी कि कैंडिडेट्स हैं रीट लेवल सेकंड के, जिन्होंने मैंने पर्सनली यानी कि मिल कर के और फ़ोन कॉल के आधार पे उनके यानी कि नंबर जाने हैं। उसके अलावा 6000 प्लस यानी कि 6000 के यानी कि लगभग ये मान के चलिए ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो मैंने सर्वे किया था, जिनमें से 800 प्लस जो कैंडिडेट्स हैं उनका सर्वे मेरे चैनल के द्वारा किया गया है और 5000 प्लस यानी कि कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनका एक दूसरा प्रतिष्ठित चैनल है इंग्लिश से संबंधित, उनके द्वारा सर्वे किया गया है। तो सबसे पहले आप देखिए जो रीट लेवल सेकंड इंग्लिश के जो राइट क्वेश्चन करने वाले जो कैंडिडेट्स है वो लगभग मैंने जो 90 कैंडिडेट्स का यानी कि सर्वे किया था, आप देख सकते हो, इनका नाम और नंबर भी देख सकते हो। इसकी पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दी जाएगी। तो आप ये रेड कलर में आप देख रहे हो, ये 100 प्लस यानी कि स्टूडेंट्स है। तो लगभग यानी कि मैंने 90 के प्लस यानी कि किया था। और बात करें इन 90 में से 25 स्टूडेंट्स मेरे को 100 प्लस के यानी कि मिले। 100 प्लस के भी स्टूडेंट्स अगर बात करें तो लगभग 101, 102, 103 नंबर वाले स्टूडेंट्स क्या हो रहे हैं मेरे को मिल रहे हैं। कोई 2-4 स्टूडेंट ऐसे हैं जो 110 प्लस जा रहे हैं। तो ये एक बहुत ही शानदार यानी कि विश्वसनीय आंकड़ा है जिसके आधार पे आप आंकलन कर सकते हो कि आपका सिलेक्शन हो रहा है या नहीं हो रहा है। ये मान के चलिए कि जो 100 प्लस बता रहे हैं, जिनके 102 आ रहे हैं, 103 आ रहे हैं, तो ये आप यानी कि एकदम श्योर रहिए कि जब फाइनल की आएगी तो 2-4 क्वेश्चन उनमें उनके बढ़ भी सकते हैं और 2-4 घट भी सकते हैं। तो ये जो 24-25 यानी कि जो 100 प्लस के आंकड़े आए हैं, लगभग यानी कि इस 101, 102, 103, 105 ऐसे यानी कि कैंडिडेट्स के आए हैं। तो ये मान के चलिए ये 100 पर भी जा सकते हैं, 97, 98 पर भी जा सकते हैं। तो ये 90 स्टूडेंट्स हैं। अब यानी कि बात करें कैंडिडेट्स, अब मैंने यानी कि जो दूसरा यानी कि जो मेरे चैनल के द्वारा यानी कि सर्वे किया गया था, ये तो पर्सनल था। मेरा जो चैनल है Sajid Sir Badet, जो कि मैंने 17 घंटे पहले ही यानी कि सर्वे लिया था। कई यानी कि ऐसे चैनल है जिन्होंने एग्ज़ाम के जस्ट बाद यानी कि पोल डाल दिया।
तो बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे भी हैं जिन्होंने बिना यानी कि क्वेश्चन का मिलान किए ऐसे ही यानी कि तुक्के से यानी कि पोल पे यानी कि अपना जवाब दे दिया। लेकिन ये कल का यानी कि पोल डाला हुआ, आप भी अपना वोट दे सकते हो। Sajid Sir Badet यानी कि चैनल के ऊपर पोल चल रहा है और ये लगभग यानी कि 800 यानी कि वोट्स के आधार पर है। हालांकि अब जो वोट की जो संख्या है वो बढ़ चुकी है। अब बात करें सबसे पहले मैंने जो डाला था चार ऑप्शन दिए थे पिचासी से नब्बे के मध्य, जो कि पचास परसेंट स्टूडेंट है, एक संख्या ज़्यादा है। नब्बे से पचानवे जिनके परसेंट सही हो रहे हैं वो उन्नीस परसेंट हो रहे हैं और पचानवे से सौ के मध्य यानी कि चौदह परसेंट हो रहे हैं और सौ से अधिक मैंने लास्ट एक फाइनल यानी कि जो आंकड़ा दिया था सौ से अधिक जो कि सोलह परसेंट है। तो आठ सौ का सोलह परसेंट अकबर लगभग मान के चले तो एक सौ अट्ठाईस तीस यानी कि स्टूडेंट्स, मतलब 800 में से 130 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनके 100 प्लस आ रहे हैं। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स ये चिंता व्यक्त कर रहे हैं कि पता नहीं 100 से होगा कि नहीं होगा। अब आप आंकलन लगा सकते हो कि जिनके 100 या 100 से ज़्यादा नंबर मिल रहे हैं उनका 100% क्या है, सिलेक्शन है। क्योंकि 100 से जो अधिक है इसमें जनरल के भी है, इसमें क्या है ओबीसी के भी है, तो 100 से अधिक वाले जो है वो जनरल की जो सीट है उस पे यानी कि जाएंगे। तो ओबीसी के अंदर तो अब मान के चलिए, अब आगे और ओबीसी में तो और ज़्यादा यानी कि नीचे जाने वाली है। तो ये मान के चलिए सौ से जो अधिक है या सौ बन रहे हैं वो जनरल यानी कि सीट पे यानी कि अपना हक रखते हैं। अब देखिए एक सीकर की सुप्रतिष्ठित कोचिंग है jeetcoachingsikar, जिन्होंने लगभग यानी कि एक पोल क्रिएट किया था और उनमें उनमें यानी कि वोट दिया है पाँच हज़ार एक सौ तिरासी जनों ने वोट दिया है। पाँच हज़ार एक सौ तिरासी ने जो वोट दिया है आप उसमें आंकड़ा देख सकते हो। इसमें यानी कि एक बड़ा पोल बड़ा है थोड़ा, एक सौ छब्बीस परसेंट से ज़्यादा चार परसेंट ने किया है। एक सौ पंद्रह से एक सौ पच्चीस पाँच परसेंट ने, पाँच परसेंट से जो लोगों ने एक सौ ग्यारह से एक सौ चौदह परसेंट सही हो रहे हैं। और आप देख सकते हो सौ से एक सौ पाँच परसेंट वाले हैं वो सोलह यानी कि परसेंट यानी कि ऐसा आ रहा है। तो ये मान के चलिए कि जिनके हंड्रेड परसेंट यानी कि हंड्रेड क्वेश्चन यानी कि आफ्टर नेगेटिव मार्किंग यानी कि काटने के बाद अगर बच रहे हैं तो मैं उनकी यानी कि अच्छी पोजीशन मानता हूँ। अच्छी नहीं, मैं तो ये मानता हूँ कि हंड्रेड परसेंट वालों का शॉर्ट सिलेक्शन है, उन्हें कभी भी कहीं पर भी डरने की घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये आंकड़ा यानी कि मेरा कह रहा है, क्योंकि मैंने नब्बे जनों से यानी कि कॉल पे आधार आधारित यानी कि मैंने जो आंकलन लिया या पर्सनली मिल के लिया उसके हिसाब से यानी नब्बे में से चौबीस पच्चीस ऐसे हैं जो सौ के करीब है, सौ प्लस है। सौ प्लस भी कैसे, उन पच्चीस में से पंद्रह जने तो ऐसे हैं जिनके एक सौ, एक सौ एक, एक सौ दो, एक सौ तीन ऐसे नंबर आ रहे हैं। तो ऐसे नंबर आ रहे हैं तो ये मान के चलिए कि अगर एक दो परसेंट भी अगर गलत हो जाता है तो ये नीचे जाएंगे, सौ से नीचे रहेंगे, तो ज़्यादा यानी कि घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब इनके बाद बात करें ऑब्जेक्शन वाले भी सात आठ परसेंट है, ऐसे ऐसे पर्सन है अगर कलाम जैसे कोचिंग ने जो जो की डाली है उसके अनुसार अगर रह जाता है तो मेरिट साथियों और ज़्यादा नीचे रहने की संभावना है। तो आपको बिल्कुल भी डरने की, घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब यानी कि 100 प्लस वाले जो स्टूडेंट है वो तो ये मान के चलिए कि उनका तो एकदम हो ही रहा है। अब बाकी के जो जितने भी कैंडिडेट्स हैं इनके आधार पे यानी कि ये जो पोल लिया है ये लगभग यानी कि 800 तो ये हो गए, 800 वोट ये हो गए, और इसके बाद अगर बात करें पाँच हज़ार एक सौ तिरासी वोट ये हो गए जीत कोचिंग के, और 90 प्लस यानी कि जो कैंडिडेट्स थे जिनसे मैंने पर्सनली यानी संपर्क किया उनके आधार पे मैंने यानी कि निष्कर्ष निकाला है कि फाइनल जो यानी कि जो कट ऑफ रह सकती है, जो एक आकलन है, उम्मीद है इन नंबर वालों का यानी कि क्या हो जाएगा, सिलेक्शन हो जाएगा। तो जनरल के वो स्टूडेंट जिनके चौरानवे से अट्ठानवे परसेंट अगर सही हो रहे हैं और फीमेल जिनके यानी कि बानवे से पचानवे हो रहे हैं उनका सिलेक्शन है डेढ़ सौ में से, यानी ये क्वेश्चन की संख्या है। ओबीसी की यानी कि इक्यानवे से पचानवे जिनके यानी कि फीमेल की नवासी से बानवे हो गया, एससी की जिनके सत्तासी से नब्बे और चौरासी से सत्तासी फीमेल की है, एसटी की यानी सेवेंटी नाइन से एट्टी थ्री आप देख सकते हो। ईडब्ल्यूएस स्टूडेंट के बहुत सारे के यानी कि कमेंट आ रहे हैं कि सर ईडब्ल्यूएस और एमबीसी की क्या रहने वाली है, तो ईडब्ल्यूएस की भी देखिए इक्यानवे से चौरानवे किसकी हो जाएगी, मेल की हो जाएगी, और 88 से 91 की किसकी हो जाएगी, फीमेल की हो जाएगी। एमबीसी की बात करें पिचासी से नवासी के यानी कि बीच रह सकती है, तो आप देखिए, और इक्यासी से चौरासी फीमेल के बारे में रह सकती है। तो साथियों ये मेरा एक आंकलन था। इसके अलावा मैंने जो ऑब्जेक्शन वाले यानी जो पर्सन है उनकी कल मैंने वीडियो अपलोड कर दी, आपने उस वीडियो को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया। आ, अगर आपको आपत्ति वाले पर्सन देखने हैं कि उनका सही क्या जवाब हो सकता है, वो वीडियो भी मैंने चैनल पे अपलोड कर दी है और उस वीडियो का लिंक इस चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला जा रहा है। वहाँ पर आप क्या कर सकते हो, उस चैनल उस वीडियो को देख सकते हो। और साथ ही एक वीडियो मैंने और कट ऑफ से संबंधित बनाई थी जिसमें अलग-अलग कोचिंग का यानी कि जो कट ऑफ बताई गई है वो एक वीडियो में मैंने ली थी। तो उम्मीद है इससे आप अपना आकलन लगा लोगे और जिनका सिलेक्शन हो रहा है उन सबको यानी कि एडवांस में बधाई, और जो पिछड़ रहे हैं थोड़ा उनसे यही गुजारिश है कि वह इन सब कट ऑफ को इनका यानी कि चक्कर छोड़ करके दोबारा यानी कि तैयारी में जुट जाए। इसी के साथ धन्यवाद।